नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। आज तेरह अक्टूबर है। साल के दसवें महीने का ये तेरहवां दिन इतिहास में अपनी एक खास जगह रखता है। आज तेरह अक्टूबर को देश दुनिया में क्या हुआ था, कौन सी बड़ी घटनाएं घटी थीं जिसने इतिहास के पन्नों पर अपना प्रभाव छोड़ा, तो आइए नजर डालते हैं आज के इतिहास पर। अटल बिहारी वाजपेयी तीसरी बार तेरह अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे में भारत के प्रधानमंत्री बने थे। तब अटल जी ने तेरह दलों के गठबंधन से सरकार बनाई थी। अटल बिहारी वाजपेयी राजनीति में लंबे समय तक सक्रिय रहे थे। भारत के क्रिकेट टीम के प्रथम टेस्ट कप्तान सी के नायडू का जन्म अठारह सौ पचानवे में हुआ था। उनका पूरा नाम कोटारी कनकैया नायडू था। साल उन्नीस सौ बत्तीस में बतौर कप्तान और क्रिकेटर के रूप में अपने पहले इंग्लैंड दौरे के दौरान वो अपनी जोरदार हीटिंग की वजह से काफ़ी मशहूर हो गए थे। बॉलीवुड के दिग्गज कलाकार किशोर कुमार का आज ही के दिन तेरह अक्टूबर उन्नीस सौ सतासी में निधन हुआ था। किशोर कुमार फिल्म कलाकार होने के साथ मशहूर पार्श्व गायक और निर्माता निर्देशक भी थे। किशोर कुमार एक बेहतरीन अभिनेता ही नहीं बल्कि एक बेहतरीन गायक भी थे। किशोर कुमार का जन्म चार अगस्त उन्नीस सौ उनतीस को मध्य प्रदेश के खंडवा में हुआ था। दुनिया के सबसे ताकतवर देश अमेरिका के व्हाइट हाउस की नींव आज ही के दिन तेरह अक्टूबर सत्रह सौ बानवे में रखी गई थी। निर्माण पूरा होने के बाद ये इमारत अठारह सौ वर्ष से अमेरिका के राष्ट्रपति का सरकारी आवास है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।